हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics, बीएससी या फिर स्टूडेंट एमएससी। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा जो चैनल है वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। स्टूडेंट यहां पे मैं group theory पे वीडियोस अपलोड कर रहा हूं जहां पर ग्रुप के ऊपर मैंने बताया आपको, then सब ग्रुप है, then cyclic group है, नॉर्मल सब ग्रुप है, क्वोशेंट ग्रुप है, कॉसेट्स है, इन सभी के बारे में मैंने यहाँ पे वीडियोस अपलोड किए हैं। स्टूडेंट यहाँ पे जो आई टेब आ रहा है यहाँ पे जाके मेरे वीडियोस को आप देख सकते हैं। स्टूडेंट आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ homomorphism. सो homomorphism होता क्या है और उस पर बेस्ड कैसे एग्जाम में थ्योरम्स पूछी जाती है और कैसे हम यहाँ पे प्रूव करते हैं वो मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। सो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे homomorphism क्या होता है। यहाँ पे homomorphism की बात करेंगे, जो दो ग्रुप है उनके बीच में कनेक्शन यहाँ पे homomorphism के थ्रू हम कर सकते हैं किसी एक मैपिंग को डिफाइन करके। सो स्टूडेंट यहाँ पे अ मैपिंग फ्रॉम एफ, ये एक मैपिंग है F from G to G dash, यहाँ पे दो आपके पास दे रखे हैं यहाँ पे ग्रुप, ठीक है। One group is G star and second group is G dash O, like ये स्टार यहाँ पे इसका ऑपरेशन है और O like दूसरा जो ग्रुप है जी डैश उस पे ऑपरेशन डिफाइन है। It's called group homomorphism और ग्रुप मॉर्फिज्म। स्टूडेंट्स को यहाँ पे ग्रुप मॉर्फिज्म भी बोलते हैं। From G to G dash if यहाँ पे ये प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए। अगर यहाँ पे हमने मैपिंग डिफाइन करी, मतलब हमने यहाँ पे दो एलिमेंट लिए, ए लिया और बी लिया, उस पे हमने यहाँ पे जो स्टार ऑपरेशन है ये लगाया स्टूडेंट, फिर इस पे हमने मैपिंग डिफाइन करी तो यहाँ पे ये एफ ए स्टार बी, मतलब इन दोनों एलिमेंट पे हमने यहाँ पे मैपिंग लगाई। अगर ये उधर जाके हमारे पास एफ ए और यहाँ पे जो इसका ऑपरेशन कितना है ओ है एफ बी, अगर ऐसा हो जाता है, मतलब ये प्रॉपर्टी को ये सेटिस्फाई करता है, मतलब ये यहाँ पे इस तरह से इसको बराबर होता है, then for all a comma b belongs to G, thus if f is morphism from G to G dash then it preserve the composition in the both group G and G dash. Student मतलब यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि जो अपने ऑपरेशन है उसको क्या करता है, वो प्रिजर्व करता है, राइट। मतलब यहाँ पे दो एलिमेंट है स्टूडेंट, यहाँ पे ए और बी एलिमेंट है, तो यहाँ पे इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या होगा, एफ ए होगा, और यहाँ पे इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या होगा, एफ बी होगा, है ना। ये इसकी इमेज है, राइट। अगर यहाँ पे ए कॉमा ए और बी पे हम ऑपरेशन लगाते हैं तो ए स्टार बी आएगा, राइट। तो हम यहाँ पे एफ ए और एफ बी पे ऑपरेशन लगाएंगे तो ये ओ ऑपरेशन है, तो क्या आएगा, F A O F B, right. तो हम जानते हैं यहाँ पे कि और इस पॉइंट इसका जो इमेज आएगा, ए स्टार बी का जो इमेज आएगा वो क्या आएगा, ये आएगा, क्लियर है। मतलब ए का इमेज एफ ए है, बी का इमेज एफ बी है, तो ए स्टार बी का जो इमेज होगा वो एफ ए ओ एफ बी होगा, है ना। जहां पर ओ यहाँ पे क्या है, इस पे हमने जो जी डैश ग्रुप है इस पे हमने क्या करा, एक ऑपरेशन डिफाइन किया, राइट। सो इस तरह का जो कंसेप्ट होता है, अगर ये कोई फॉलो करता है, कोई मैपिंग यहाँ पे फॉलो करती है, उसको क्या बोलते हैं हम यहाँ पे, ग्रुप मॉर्फिज्म बोलते हैं। मतलब दो ग्रुप को हम यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं with the help of this concept, right.
सो यहाँ पे क्या होता है, यही मैंने आपको यहाँ पे बताया कि जो if f is a morphism from G to G dash then it preserve the composition in the both group G and G dash, that is the image of composite is equal to composite of image. Clear है? सो ये कंसेप्ट होता है। अब स्टूडेंट्स पे मैं आपको कुछ एक एग्जांपल समझाता हूँ। सो एग्जांपल देखिए, R plus be the additive group of real number and R0 star R0 multiplication. Student R0 का मतलब होता है नॉन जीरो एलिमेंट का रियल नंबर, राइट? क्योंकि हम जानते हैं कि मल्टीप्लिकेशन के अंदर नॉन जीरो एलिमेंट का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है। क्लियर? सो be multiplication group of non zero real number then the mapping from this to this, है ना। अब यहाँ पे हमने एक मैपिंग डिफाइन करी। क्लियर है? हम जानते हैं यहाँ पे हमने ये लिया 2 पावर x। Clear है? हमने क्या लिया, f x is equal to 2 power x लिया। हम चेक करते हैं कि क्या यहाँ पे हमारे पास homomorphism होगा कि नहीं होगा। तो इसमें यहाँ पे हम क्या करते हैं, दो एलिमेंट लेते हैं, एक एलिमेंट में यहाँ लेता हूँ x1, दूसरा एलिमेंट लेता हूँ मैं यहाँ पे x2, है ना। और मैंने यहाँ पे मैपिंग डिफाइन करी f। Clear है? तो इसमें हम जानते हैं यहाँ पे चूंकि हमारे पास प्लस ऑपरेशन है तो हम जानते हैं क्या होगा यहाँ पे, जो हमारे पास इन दोनों का कंबाइंड होगा वो क्या होगा, x1 plus x2 होगा। पर स्टूडेंट हमारे पास जो फंक्शन डिफाइन है वो क्या है, 2 पावर x है। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो fx होगा हमारे पास, लाइक f x1 plus x2 जो होगा हमारे पास वो क्या होगा, 2 पावर x1 plus x2 होगा। और स्टूडेंट हम जानते हैं यहाँ पे जब इसकी वैल्यू हम लिखेंगे तो हम जानते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं, मैं इसको यहाँ सॉल्व करता हूँ तो हम लिख सकते हैं 2 power x1 into 2 power x2, इस तरह से हम लिख सकते हैं। और हम जानते हैं इसको हम क्या लिखेंगे, fx1 into fx2 into लगा दूंगा मैं यहाँ पे fx2। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप देखो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे जो मैपिंग हो रही है हम जानते हैं यहाँ पे x1 की जो इमेज होगी वो क्या होगी, fx1 होगी, एंड then x2 की जो इमेज होगी वो क्या होगी, fx2 होगी। तो इसकी जो इमेज आएगी वो क्या आएगी हमारे पास, fx1 multiplication fx2 होगी। क्लियर है? तो ये हमारे पास homomorphism की प्रॉपर्टी को ये क्या करता है, सेटिस्फाई करता है। इसका मतलब यहाँ पे R और R0 जो ग्रुप है इन दोनों के बीच में क्या होगा, यहाँ पे homomorphism डिफाइन होगा। सो इस तरीके से यहाँ पे homomorphism को पता लगा सकते हैं कि इन दोनों के बीच में homomorphism है या नहीं है, या हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास मैपिंग है वो डिफाइन है या नहीं है। ठीक है, या हम ये भी पता लगा सकते हैं कि जो हमारे पास ऑपरेशंस है वो हमारे पास वेल डिफाइन है या नहीं है। क्लियर है? तो इस तरीके से हम पता करते हैं। ठीक है, सो इसमें नेक्स्ट आगे देखिए, आप समझने की कोशिश करें नेक्स्ट जो कंसेप्ट है वो क्या है। तो ये मैंने आपको बताया कि यहाँ पे fx, देखो यहाँ पे प्लस ऑपरेशन था और यहाँ पे क्या ऑपरेशन है, मल्टीप्लिकेशन। तो ये प्लस ऑपरेशन किस में कन्वर्ट हो गया, मल्टीप्लिकेशन में चला गया, राइट, है ना। मतलब fx1 plus fx2 is equal to क्या हो गया, fx1 into fx2 हो गया। क्लियर है? अगर यहाँ पे प्लस होता और यहाँ भी प्लस होता तो यहाँ भी fx1 plus fx2 आ जाता। क्लियर है? पर यहाँ मल्टीप्लिकेशन, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया, वो मल्टीप्लाई हो गया, राइट। अब कुछ हमारे पास अलग अलग टाइप के मॉर्फिज्म्स होते हैं। फर्स्ट मॉर्फिज्म क्या है यहाँ पे देखो, morphism f from group G to G dash is called monomorphism. Student यहाँ पे मोनोमॉर्फिज्म क्या होता है, अगर कोई भी यहाँ पे जो f है वो homomorphism तो हो, साथ में वो 1 1 भी हो। स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो, 1 1 भी हो, मतलब जो मैपिंग f है हमारे पास वो homomorphism के साथ अगर 1 1 भी है तो वो हमारे पास क्या होता है, मोनोमॉर्फिज्म होता है, या इसको बोलते हैं if f is injection, है ना, 1 1 को हम इंजेक्शन भी बोलते हैं, राइट। सो अगर 1 1 यहाँ पे हमारे पास जो f है वो homomorphism के साथ इंजेक्टिव भी है या लाइक homomorphism के साथ 1 1 भी है तो वो मोनोमॉर्फिज्म होता है। स्टूडेंट उसके बाद हमारे पास आता है यहाँ पे एपीमॉर्फिज्म, या इसको बोलते हैं हम एपीमॉर्फिज्म ही बोलते हैं वैसे। एंड यहाँ पे एफ जो है वो हमारे पास homomorphism तो है ही है, साथ में ऑन्टो भी हो जाए, या ऑन्टो का दूसरा नाम होता है सर्जेक्शन, राइट। तो अगर हमारे पास जो एफ है वो homomorphism तो है ही है, साथ में अगर ऑन्टो हो या फिर सर्जेक्शन हो तो वो हमारे पास क्या होता है, एपीमॉर्फिज्म होता है। So here G dash is called the homomorphism image of the group G। तो इसमें हम जानते हैं कि जो G होता है, G dash जो होता है वो क्या होता है, G का क्या होता है, होमोमॉर्फिक इमेज होता है। क्लियर, क्योंकि हम ऑब्वियसली मैपिंग डिफाइन करेंगे तो उसकी इमेज देगा, राइट। नेक्स्ट एक एग्जांपल देके आपको समझाना चाहता हूं। G हमारे पास ग्रुप दे रखा है 1 - 1 with multiplicative group, then the mapping हमने यहाँ पर डिफाइन करी क्या Z plus हमारे पास सेट ऑफ इंटीजर का ग्रुप है और यहाँ पे G multiplication दे रखा है। तो हमने क्या करा यहाँ पे जो G multiplication group है ये इस टाइप का ग्रुप है। तो स्टूडेंट हमारे पास Z के, देखो Z में हमारे पास हम जानते हैं हम Z में कैसे एलिमेंट होते हैं, हमारे पास Z में हमारे पास एलिमेंट होते हैं 0 1 2 और यहाँ पे आएगा -1 है ना, -2, इस टाइप के हमारे पास क्या होते हैं एलिमेंट होते हैं, राइट, इस टाइप के एलिमेंट होते हैं। तो स्टूडेंट हमें यहाँ पे अगर मैपिंग डिफाइन करनी है इन दोनों के बीच में और हमें पता लगाना है कि ये मैपिंग जो हमारे पास है वो एपीमॉर्फिज्म है, तो एपीमॉर्फिज्म के लिए हम जानते हैं, एपीमॉर्फिज्म की मैंने अभी आपके सामने बताया था, एपीमॉर्फिज्म के लिए क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पे हमारे पास homomorphism होना चाहिए, साथ में क्या होना चाहिए, ऑन्टो होना चाहिए, है ना। तो हम चेक करते हैं यहाँ पे देखो होगा क्या, हमने यहाँ पे क्या इसके बीच में मैपिंग डिफाइन करी, fx एक मैपिंग डिफाइन करी, जितने भी इवन नंबर्स है एक्स के अंदर, जितने भी एक्स में इवन नंबर, देखो इवन क्या होगा 2 -2 4 -4 6 -6, ये जितने भी हमारे पास एलिमेंट है इनकी वैल्यू यहाँ पे क्या देंगे हम 1 देंगे, है ना। और जितने भी ओड है, देखो मैं आपको इसको अगर इस तरह से समझाना चाहूँ यहाँ पे, तो इस तरह से मैं समझाना चाहूँ तो यहाँ पे जो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है Z plus, ठीक है, और ये हमारे पास क्या है स्टूडेंट, G हमारे पास क्या है, G और मल्टीप्लीकेशन, ये हमारे पास ग्रुप है, ठीक है ना, ये दो ग्रुप है। अब हम यहाँ पे मैपिंग डिफाइन कर रहे हैं F। अब F हमारे पास किस तरह से मैपिंग है, ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम जानते हैं कि इसके अंदर एलिमेंट कैसे होते हैं, 0 फिर ±1 फिर ±2 फिर ±3, है ना, ऐसे होते हैं, फिर ±4, ऐसे चलता रहेगा, राइट। तो इसमें हमारे पास जितने भी यहाँ पे दो एलिमेंट पे जाएगा, या तो 1 पे जाएगा या फिर क्या जाएगा -1 पे जाएगा, है ना। तो हमारे पास जितने भी ओड एलिमेंट है, जो भी हमारे पास ओड है वो कहाँ जाएगा, इस पे जाएगा, ये कहाँ जाएगा, ये इस पे जाएगा। इसमें जितने भी इवन है वो कहाँ जाएगा हमारे पास, यहाँ पे जाएगा, राइट, इस पे जाएगा, है ना। ये भी किस पे जाएगा, सॉरी ऑड पे यहाँ जाएगा, मैंने गलत कर दिया इसको, तो इसको करेक्ट कर लीजिए आप, है ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मैं करेक्शन कर लेता हूँ यहाँ पे, है ना। तो जितने भी हमारे पास जो इवन होंगे, ये ऑड है, ये ऑड कहाँ जाएगा स्टूडेंट, ये ऑड यहाँ पे जाएगा, ठीक है, और जो इवन है वो कहाँ जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा। तो ऐसे जितने भी इवन नंबर्स आएंगे उस पे जाएंगे। तो और हम जानते हैं कि हर एक एलिमेंट की प्री इमेज यहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है। तो स्टूडेंट ये हमारे पास क्या है, homomorphism तो है ही है, साथ में यहाँ पे क्या है, ये ऑन्टो भी है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, ये एपीमॉर्फिज्म होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल है एपीमॉर्फिज्म का, ठीक है ना। तो एपीमॉर्फिज्म क्या होता है कि हर, देखो 1 1 तो क्या होता है कि इधर के हर एलिमेंट के लिए उधर इमेज होनी चाहिए, और ऑन्टो क्या होता है कि जो हमारे पास इस साइड में जो ग्रुप होता है उसके हर एलिमेंट के लिए इधर एक प्री इमेज एग्जिस्ट करनी चाहिए, राइट। तो वो हमारे पास क्या होता है, ऑन्टो होता है। खैर अभी हम बात करते हैं, यहाँ पे कुछ एग्जांपल लेते हैं। If अब देखो हम यहाँ प्रूव करते हैं जो मैंने बताया कि एपीमॉर्फिज्म है या नहीं है, तो अपन यहाँ प्रूव कर सकते हैं if x1 and x2 both are even, अगर दोनों इवन है तो हम जानते हैं क्या होगा, fx1 plus fx2 is equal to क्या होगा स्टूडेंट, fx1 into fx2 होगा, राइट। और हम जानते हैं ये 1 और ये 1 है, है ना, दोनों की वैल्यू क्या है हमारे पास 1 है, क्योंकि दोनों इवन है तो 1 इंटू 1 हो जाएगा, ठीक है। अगर हमारे पास दोनों ऑड है स्टूडेंट, दोनों ऑड है तो हम जानते हैं fx1 into fx2 होता है, राइट। तो हम जानते हैं -1 इंटू -1 क्या होता है, 1 हो जाएगा। तो बिल्कुल ये इसको homomorphism को क्या कर रहा है, प्रिजर्व कर रहा है। इसमें अगर एक इवन है और दूसरा ऑड है, है ना, तो एक इवन दूसरा ऑड होगा तो क्या होगा हमारे पास fx1 into fx2 होगा, राइट। पर एक इवन है तो वो 1 पे जाएगा, और ऑड होगा वो क्या जाएगा -1, तो स्टूडेंट ये क्या जाएगा -1 पे जाएगा। इसका मतलब ये क्या होगा, fx1 into fx2 के बराबर होगा, है ना। Then हम जानते हैं क्योंकि एक इवन और एक ऑड है तो अल्टीमेटली वो ऑड होगा, राइट, तो वो अल्टीमेटली कहाँ जाएगा, -1 पे जाएगा। स्टूडेंट एक ऑड है और एक इवन है, हम जानते हैं अगर एक ऑड है और एक इवन है तो भी वो कहाँ जाएगा -1, क्योंकि ऑड इंटू ऑड को इवन से प्लस करते हैं तो वो ऑड एलिमेंट आता है, राइट। तो ऑब्वियसली वो ऑड होगा और ऑड किस पे जाएगा, -1 पे जाएगा, है ना। तो fx1 into fx2 और ये -1 आ रहा है, मतलब यहाँ पे homomorphism को क्या कर रहा है, ये प्रिजर्व कर रहा है, ठीक है ना। Then हम जानते हैं यहाँ पे ये हमारे पास क्या होगा, ऑन्टो होगा। हम जानते हैं कि fz जितना भी पूरा z के जितने भी एलिमेंट है उससे वो ग्रुप को क्या कर देगा, कवर कर देगा, राइट, है ना। क्योंकि जो भी इवन नंबर इवन जो होंगे वो क्या होंगे हमारे पास 1 से कनेक्ट होंगे, और जो ऑड होंगे वो किससे कनेक्ट होंगे, -1 से कनेक्ट होंगे। तो स्टूडेंट हमारे पास ये जो जी है ये पूरा क्या होगा, कवर हो जाएगा, मतलब यहाँ पे कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छूटना चाहिए ना। ये हमारे पास अगर z plus है, z मैं आपके सामने बोलता हूँ यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे मैं g multiplication, तो ऑन्टो कब होता है, जब इधर हर एलिमेंट क्या हो जाए, ऑक्यूपाई हो जाए, ना, कोई भी एलिमेंट इधर खाली नहीं छूटना चाहिए, तो वो हमारा क्या होता है, ऑन्टो होता है। मतलब यहाँ के हर एलिमेंट की प्री इमेज यहाँ पे एग्जिस्ट करनी चाहिए, क्लियर है। तो वो हमारा क्या होता है, ऑन्टो होता है, ठीक है। तो मुझे लगता है आप सभी को समझ में आ गया होगा यहाँ पे। सो स्टूडेंट नेक्स्ट देखिए, अब बात कर देंगे हम आइसोमॉर्फिज्म। स्टूडेंट आइसोमॉर्फिज्म क्या होता है ये मैं आपके सामने नेक्स्ट वीडियो में लेके आने वाला हूँ आइसोमॉर्फिज्म के बारे में, है ना। खैर अभी यहाँ पे डेफिनेशन जरूर बता देता हूँ कि अगर कोई भी जो हमारे पास मैपिंग एफ है वो homomorphism है, साथ में यहाँ पे 1 1 और ऑन टू दोनों ही है। देखो अभी 1 1 और ऑन टू की बात करी थी तो हमने बताया था कि 1 1 ऑन टू में यहाँ पे जैसे 1 बोला था कि एपीमॉर्फिज्म है, ऑन टू है तो, है ना, तो और अगर 1 1 है तो मोनोमॉर्फिज्म है। स्टूडेंट अगर हमारे पास 1 1 और ऑन टू दोनों ही है, मतलब एफ homomorphism तो ही है, साथ साथ में 1 1 और ऑन टू दोनों ही है, तो हमारे पास क्या होता है, आइसोमॉर्फिज्म होता है। और स्टूडेंट आइसोमॉर्फिज्म में काफी अच्छे एग्जाम्पल है, वो हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। For any group G the identity mapping IG is an isomorphism of G onto itself, because for any x1 x2 in G and Ig is the obviously a bijection. Student यहाँ पे क्या होता है, कोई भी अगर हमारे पास जो आइडेंटिटी मैपिंग होती है, आइडेंटिटी मैपिंग क्या होती है स्टूडेंट, और इसके बारे में हम प्रूव करेंगे तो मेरा जो नेक्स्ट वीडियो उसके अंदर जहाँ पर मैं आइसोमॉर्फिज्म लेने वाला हूँ वहाँ पे आपको समझाने वाला हूँ। सो थोड़ा सा आप इसको आगे बचा के रखिए, है ना। खैर मैं डेफिनेशन बता देता हूँ यहाँ पर कि अगर आपके पास कोई भी homomorphism है एफ एंड साथ में 1 1 और ऑन टू है तो वो हमारे पास क्या होता है, आइसोमॉर्फिज्म होता है, क्लियर। और इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल मैं आपके सामने नेक्स्ट क्लास में लेने वाला हूँ। अब बात करते हैं स्टूडेंट इंडोमॉर्फिज्म क्या होता है, है ना। तो अभी मैंने आपके सामने इंडोमॉर्फिज्म के बारे में बात करी थी कि जो homomorphism होता है, homomorphism क्या होता है, जी से जी डैश होता है, राइट। क्या होता है, जी से, ये दोनों ग्रुप अलग अलग होते हैं ना, ये दोनों ग्रुप अलग अलग होते हैं। अगर ये दोनों ग्रुप सेम हो जाए, मतलब आपको G to G dash, G to G चला जाए, है ना, अगर जी टू जी homomorphism हो तो उसको बोलते हैं इंडोमॉर्फिज्म। उसका नाम क्या होता है, इंडोमॉर्फिज्म। स्टूडेंट यहाँ पे जो हमने homomorphism डिफाइन किया था वो जी से जी डैश किया था, राइट, दोनों में ऑपरेशन भी अलग अलग थे, है ना। पर अगर यहाँ पे दोनों सेम हो, ग्रुप सेम हो, है ना, और हम यहाँ पे जैसे मैंने बोला यहाँ पे कि F mapping G Z plus से जेड प्लस जा रहा है स्टूडेंट, है ना, जेड से जेड पे जा रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इंडोमॉर्फिज्म बोलते हैं। हम जानते हैं f x is equal to 2x लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे <clears throat> वो क्या होगा हमारे पास, homomorphism होगा। आप देखिए यहाँ पे f x one plus f x two student क्या होगा, ये 2x1 plus 2x2, है ना। Then इसको हम अलग अलग इस तरीके से f x one plus f x two लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ भी प्लस ऑपरेशन है, इधर भी प्लस ऑपरेशन है, है ना, क्योंकि हमने यहाँ पे जो डिफाइन किया वो किस पर डिफाइन किया, मैपिंग किस पर डिफाइन किया स्टूडेंट, यहाँ पे जेड प्लस से किस पर डिफाइन किया, जेड प्लस पे लिया, ठीक है ना, सेम ग्रुप से लिया, है ना। तो ये हमारे पास क्या होगा, सेम ग्रुप पे homomorphism क्या हो रहा है यहाँ पे, प्रिजर्व हो रहा है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पे, इंडोमॉर्फिज्म बोलते हैं। स्टूडेंट ऑटोमॉर्फिज्म क्या होता है, अभी मैंने बताया था, अब मैंने आपको दो डेफिनेशन बताई थी, एक बताई थी एपीमॉर्फिज्म, एक बताई थी मोनोमॉर्फिज्म, राइट है। देखो यहाँ पे ये मैंने बताया था, है ना, क्या था, एपीमॉर्फिज्म और मोनोमॉर्फिज्म। स्टूडेंट अगर हमारे पास जो एपीमॉर्फिज्म था, एपीमॉर्फिज्म ने बोला था कि homomorphism है साथ में ऑन्टो है, ठीक है ना। तो वही यहाँ पे कि अगर हमारे पास जी और जी डैश है और साथ में एफ क्या है यहाँ पे, बाइजेक्शन है। बाइजेक्शन का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, ऑन्टो, है ना। अभी मैंने बताया, देखो बाइजेक्शन ये रहेगा, वर्ड यूज किया था बाइजेक्शन, है ना, ये रहेगा, ठीक है ना। क्या होता है यहाँ पे, बाइजेक्शन, ठीक है। This is sorry, bijection का मतलब मैंने गलत बता दिया। बाइजेक्शन का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे 1 1 और ऑन्टो होता है, ठीक है ना। स्टूडेंट आइसोमॉर्फिज्म, है ना। तो ये जो आइसोमॉर्फिज्म अगर सेम टू सेम, ये क्या होता है यहाँ पे जी, यहाँ पे जरूर नहीं कि दोनों ग्रुप सेम हो, है ना, जी से जी डैश जाता है, पर अगर यहाँ पे सेम जी से क्या चला जाए, जी पे हो जाए, और homomorphism के साथ साथ वो क्या हो, 1 1 और ऑन्टो हो, तो उसको क्या बोलते हैं हम, ऑटोमॉर्फिज्म बोलते हैं। तो this is the concept of automorphism, clear है। अब स्टूडेंट यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हैं जो मैं आपके सामने प्रूव करने वाला हूँ, जो homomorphism पे बेस्ड एग्जाम में थ्योरम पूछी जाती है। सो सबसे पहली थ्योरम क्या है स्टूडेंट यहाँ पे देखिए, if f is homomorphism from G to G dash and if E and E dash be their respective identities, then student यहाँ पे क्या होता है, आपसे ये बोला जा रहा है कि ये G है हमारे पास और ये G dash है ना, ये G और ये G dash है, क्लियर है, ये दो ग्रुप है, है ना। तो ये बोल रहा है यहाँ पे कि अगर यहाँ पे इसका जो आइडेंटिटी एलिमेंट E है तो इसका जो आइडेंटिटी एलिमेंट होगा वो क्या होगा, E dash होगा, ठीक है ना। एंड आपको फर्स्ट प्रूव यहाँ पे करना है कि जो E की जो इमेज होगी वो क्या होगी, E dash होगी, है ना। मतलब आप यहाँ पे अगर एफ ई निकालेंगे तो वो किस पे जाएगा, वो हमेशा E dash पे जाएगा, इसका आइडेंटिटी इसकी आइडेंटिटी पे जाएगा, है ना, अगर homomorphism है तो, ठीक है ना। और इसका जो इनवर्स, यहाँ पे कोई अगर एलिमेंट ए इनवर्स है तो इसकी जो इमेज होगी वो क्या होगी, एफ ए इनवर्स होगी, है ना। मतलब यहाँ पे क्या जाएगा, ये एफ ए इनवर्स पे जाएगा, ठीक है ना। ये हमेशा किस पे जाएगा, इनवर्स पे जाएगा, क्लियर है। और ए अगर एफ ए पे जा रहा है तो ए इनवर्स किस पे जाएगा, एफ ए इनवर्स पे जाएगा, क्लियर है। तो ये दो पार्ट आपको यहाँ पे प्रूव करना है। तो बड़ा सिंपल सा स्टूडेंट यहाँ पे बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। हम जानते हैं कि ए बिलोंग्स टू जी, एक हमने ग्रुप का एक एलिमेंट लिया, अब जानते हैं कि आप ग्रुप की आइडेंटिटी की एक प्रॉपर्टी होती है। क्या प्रॉपर्टी होती है आइडेंटिटी की? अगर ई इसका आइडेंटिटी एलिमेंट है तो हम जानते हैं A E is equal to A is equal to E। Student मैंने आपको बताई थी ग्रुप की प्रॉपर्टी है ना, कि आइडेंटिटी एलिमेंट को ग्रुप के एलिमेंट के साथ हम क्या करते हैं, ऑपरेशन लगाते हैं तो वो खुद एलिमेंट आ जाता है, राइट, ये हम पता है। अब स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एफ लगाएंगे। क्या लगाएंगे, दोनों पे हमने क्या लगाया, एफ लगाया, एफ लगाया, एफ लगाया, हमने इसकी मैपिंग चेक करी क्या आ रही है, ठीक है ना। पर स्टूडेंट ये homomorphism is given, right. अगर ये homomorphism है तो स्टूडेंट क्या होगा, F A into F E, हम इसको लिख सकते हैं ऐसा, ठीक है, ये एफ ए है, स्टूडेंट इसको भी हम लिख सकते हैं F E into F A, ठीक है। अब जानते हैं हम लोग, ध्यान दीजिए मेरी बात समझने की कोशिश करिए कि यहाँ पे क्या होगा, ये हमारे पास इसके बराबर आ रहा है, ये इसके बराबर आ रहा है। इसका मतलब क्या हो गया कि उधर जो आ रहा है, मतलब उस साइड में जो हमारे पास इमेज आ रही है उसके अंदर भी ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है कि हमने एक एलिमेंट है जिसको इस एफ ए से मल्टीप्लाई किया तो वापस एफ ए आ रहा है, है ना, और जिसको हम इस साइड से मल्टीप्लाई कर दे तो भी हमारे पास एफ ए आ रहा है। इसका मतलब ये जो एफ ई है ये भी कैसा बिहेव कर रहा है, आइडेंटिटी एलिमेंट जैसा बिहेव कर रहा है ना। इसका मतलब ये जो एफ ई है ये क्या होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, किसमें होगा, जी डैश में होगा, है ना। और मान लीजिए वो एलिमेंट हमारे पास क्या है, ई डैश है, क्लियर है। तो वो हमारे पास प्रूव हो जाएगा कि आइडेंटिटी एलिमेंट की इमेज हमेशा क्या जाएगी, आइडेंटिटी एलिमेंट पे जाएगी, राइट। तो therefore the image of identity of G under the group morphism F F is the identity of G dash, है ना। तो जैसे अगर हमने यहाँ पे आइडेंटिटी लिया तो यहाँ पे ई का क्या आ रहा है, एफ ई आ रहा है, तो इसका मतलब इसकी जो इमेज आ रही है वो क्या आ रही है, ई डैश आ रही है, क्लियर है। तो इसको हम ई डैश लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम प्रूव करते हैं। बहुत ही ईजी यहाँ पे कंसेप्ट था जिससे हमने इसको प्रूव किया। अब देखो दूसरा वाला पॉइंट हम प्रूव करते हैं यहाँ पे। इसमें हम जानते हैं कि कोई भी अगर हमारे पास A inverse be the inverse of A, अगर हमारे पास कोई ग्रुप में ए एलिमेंट है उसका इनवर्स हमने ए इनवर्स लिया, तो हम जानते हैं यहाँ पे क्या होता है, A inverse is equal to क्या होता है, आइडेंटिटी is equal to क्या होता है, ए इनवर्स ए, है ना। स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इस पर एफ लगा देंगे, ठीक है ना। एफ लगाएंगे तो क्या आएगा, F A inverse is equal to यहाँ पे क्या आएगा, ये F E is equal to हम क्या लिखेंगे इसको, F A inverse A, clear है। स्टूडेंट हम ऑपरेशन लगाएंगे इसको, तो चूंकि ये एफ homomorphism गिवन है आपको, this is given, तो क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, F E is equal to यहाँ पे क्या आएगा, ये F A inverse into F A। तो स्टूडेंट हम देखो यहाँ पे वापस वो की वो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी, हमने एक एलिमेंट लिया, उसका एक इनवर्स एलिमेंट लिया, दोनों को हमने प्रोडक्ट ऑपरेशन लगाया, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, एफ ई आ रहा है, और उसको हमने लाइक इंटरचेंज भी किया तो भी हमारे पास क्या आ रहा है, एफ ई आ रहा है। इसका मतलब ये इसका क्या होगा, इनवर्स होगा, क्लियर है। तभी तो यहाँ पे आइडेंटिटी, और हमने अभी प्रूव किया था कि एफ ई क्या होता है, ई डैश होता है, राइट। तो ये इसका क्या होता है हमारे पास जी डैश का, ये हमारे पास जी है और ये हमारे पास जी डैश है, तो ये अगर हमारे पास ई है तो इसका ये क्या होता है, एफ ई होता है। स्टूडेंट एफ ई हमारे पास क्या होता है, ई डैश होता है, राइट, मैंने अभी बताया था आपको। तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है कि ये इसका क्या होगा यहाँ पे इनवर्स होगा, है ना। देयरफॉर हम इसको लिख सकते हैं कि जो एफ ए है ना, वो क्या होगा यहाँ पे, या F A inverse is equal to क्या होगा, एफ ए का होल इनवर्स, है ना। इस तरह से हम इसको यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं, ये इसका इनवर्स होगा या ये इसका इनवर्स होगा, ठीक है ना। Therefore F image of the inverse of any element of G under the F is inverse of F image of A in G dash. इसमें यहाँ पे अगर कोई भी एलिमेंट हमने लिया ए इनवर्स, तो इसकी जो इमेज होगी वो क्या होगी, एफ ए इनवर्स होगी। कहने का मतलब यहाँ पे ये हुआ, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको हम प्रूव करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे स्टूडेंट सेकंड पॉइंट देखिए हमारे पास theorem 2, if F is homomorphism of G to G dash then H is subgroup of G। अगर देखो यहाँ पे बहुत सिंपल सी बात पूछी जा रही है कि ये हमारे पास कोई दो ग्रुप है, एक G है एक G dash. Student यहाँ पे H इसका कोई सब ग्रुप है, this is H is subgroup, right. तो ये बोलता है यहाँ पे क्या बोलता है कि F H is subgroup of G dash. इसका मतलब स्टूडेंट जो भी इसकी इमेज आएगी, है ना, मान लीजिए ये इसकी जो इमेज आएगी वो क्या आएगी, एफ एच आएगी, क्या आएगी, एफ एच आएगी। तो स्टूडेंट ये बोल रहा है कि जो एफ एच है वो भी जी डैश का क्या होगा, सब ग्रुप होगा। आपको ये प्रूव करना है, क्लियर है। सेकंड आपसे पूछ रहा है कि if H dash is subgroup of G dash. अब उल्टी बात कर रहे हैं यहाँ पे कि ये हमारे पास क्या है, जी डैश है, और ये हमारे पास क्या है, जी है। तो स्टूडेंट ये अगर हमारे पास यहाँ पे कोई एच डैश सब ग्रुप है इसका, तो इसकी जो प्री इमेज आएगी, है ना, इसकी प्री इमेज आएगी स्टूडेंट, इसकी जो प्री इमेज आएगी वो क्या आएगी, इसकी जो प्री इमेज आएगी वो क्या आएगी, एफ इनवर्स एच डैश, है ना, इसका इनवर्स इमेज, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये भी इसका क्या होगा, सब ग्रुप होगा। मतलब अगर ये इसका सब ग्रुप है तो उधर उसका जो इमेज आएगा वो भी क्या होगा, जी डैश का सब ग्रुप होगा, और अगर ये इधर सब ग्रुप है तो इसका जो इनवर्स इमेज आएगा वो भी इसका क्या होगा, सब ग्रुप होगा। आपको वाइस वर्सा दोनों प्रूव करना है, राइट। तो देखो फर्स्ट क्या करते हैं student, clearly F H is subset of G dash, है ना। चूंकि हमारे पास क्या होगा यहाँ पे देखो, जो फर्स्ट बोला जा रहा है कि H is subgroup of G, then F H is subgroup of G dash. Student हम सबसे पहले ये करेंगे कि एफ एच जो है वो जी डैश का क्या है, सब ग्रुप है, है ना, सॉरी सबसेट है, है ना। फिर हम प्रूव करेंगे कि ये क्या है, यहाँ पे सब ग्रुप है। देखो अभी हमने सब ग्रुप माना नहीं है, हमने ये बोला है कि एफ एच जो है ये जी डैश का क्या है, सबसेट है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये एक नॉन एम्प्टी सेट है, है ना। Because क्यों नॉन एम्प्टी, क्योंकि यहाँ पे आइडेंटिटी एलिमेंट तो एटलीस्ट होगा ही होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि यहाँ पे अगर ई है तो यहाँ पे इसका क्या आएगा, इसका रेस्पेक्टिव आइडेंटिटी आएगा। तो एफ is equal to क्या होगा, ई डैश जो एफ एच के अंदर जाएगा, where E dash is the identity of G। अब क्योंकि अब स्टूडेंट यहाँ पे क्या होगा, हम दो एलिमेंट लेंगे, A dash and B dash in F H, है ना, इस एफ एच के अंदर दो एलिमेंट लेंगे। अब स्टूडेंट जब भी आपको यहाँ पे सब ग्रुप प्रूव करना है तो स्टूडेंट मैंने जो सब ग्रुप वाला वीडियो उसके अंदर मैंने बताया था कि अगर हमने यहाँ पे ये प्रूव कर दिया कि हमारे पास दो एलिमेंट लिए, like A comma B belongs to H लिया आपने, अगर हम ये प्रूव कर दें कि ए बी इनवर्स बी भी किस में जा रहा है, एच में जा रहा है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, वो सब ग्रुप प्रूव हो जाएगा। तो स्टूडेंट हमें एफ एच में सब ग्रुप लेना है, तो यहाँ पे एफ ए और एफ बी दो एलिमेंट लेंगे। क्या लेंगे, देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसने ए डैश बी डैश ले लिया ना, तो हमने क्या लिया, ए डैश बी डैश, हमने एफ एच के दो एलिमेंट ले लिए। तो स्टूडेंट हम यहाँ ये प्रूव करेंगे कि A dash B dash inverse किस में जाएगा, एफ एच में जाएगा। अगर ऐसा हो जाता है तो ये एफ एच क्या हो जाएगा, सब ग्रुप हो जाएगा। तो वही हम कर रहे हैं यहाँ पे। तो क्या करें, A dash B dash belongs to F H लिया, there exist A B in H such that, हम जानते हैं कि ए डैश को हमने एफ ए ले लिया और बी डैश को हमने एफ बी ले लिया, कि ये ए और बी एलिमेंट की क्या है, प्री मतलब इमेज है, राइट। तो अब स्टूडेंट क्या करेंगे, हम A dash B dash inverse निकालेंगे। तो स्टूडेंट हम जानते हैं एफ ए इंटू क्या हो जाएगा, एफ बी इनवर्स हो जाएगा।
स्टूडेंट ये जो इनवर्स होता है, अभी मैंने प्रूव किया था कि इनवर्स कहाँ चला जाएगा, अंदर की तरफ चला जाएगा, अभी मैंने इसे जस्ट पहले वाले थ्योरम में प्रूव किया था। तो स्टूडेंट ये अंदर चला गया, स्टूडेंट वापस हमने उल्टा homomorphism लगा दिया, है ना। देखो हम जानते हैं कि इसको हम ये लिख सकते हैं तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, राइट। तो F A into F B inverse, तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, F A B inverse, और स्टूडेंट ए बी इनवर्स क्या हो जाएगा हमारे पास एच में होता है, तो इसकी जो इमेज आ रही है वो क्या आ रही है, एफ एच में आ रही है। इसका मतलब ये भी क्या हो रहा है, एफ ए बी इनवर्स किस में जाएगा हमारे पास, एफ एच में जाएगा। इसका मतलब ये भी क्या होगा हमारे पास, सब ग्रुप हो जाएगा, ठीक है ना। सो इस तरीके से यहाँ पे इसको हम, क्योंकि एफ homomorphism इसलिए हम इसको लिख सकते हैं। Then हमारे पास क्या होगा student, A and B belongs to H है, तो A B inverse belongs to H आ रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, F A inverse belongs to क्या जा रहा है, एफ एच आ रहा है। इसका मतलब हमारे पास जो एफ एच होगा वो क्या होगा, सब ग्रुप होगा, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको हम, और हम जानते हैं कि ए बी इनवर्स स्टूडेंट हमारे पास इसको क्या लिख सकते हैं, हम ए डैश लिख सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, बी डैश इनवर्स। ये क्या चला गया हमारे पास, एफ एच चला गया। इसका मतलब एफ एच क्या हो गया, जी डैश का सब ग्रुप हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से इसको हम प्रूव करेंगे। अब स्टूडेंट हम जानते हैं कि अब हमें उल्टा प्रूव करना है, हमें क्या प्रूव करना है कि हमारे पास यहाँ पे कोई हमारे पास एफ एच जो है, मतलब not F H, हाँ ठीक है, एफ एच ले लीजिए, यहाँ पे हमारे पास कोई सब ग्रुप है, है ना, जी का, ठीक है ना, या एच डैश ले लीजिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, एच डैश ले लीजिए ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, क्योंकि एच डैश ले लेते अपन, है ना। एच डैश हमने क्या लिया यहाँ पे, एक सब ग्रुप ले लिया, ठीक है ना। तो इसमें हमें ये प्रूव करना है, ये एच डैश है, ये इसका क्या है, जी डैश का सब ग्रुप है, है ना। तो हमें इसकी इनवर्स इमेज लेनी है, है ना। मतलब यहाँ पे क्या है, आपको ये प्रूव करना है कि एफ इनवर्स एच डैश जो होगा वो क्या होगा, इसका क्या होगा, जी का सब ग्रुप होगा, ठीक है ना। तो हम सबसे पहले बोलते हैं कि एफ इनवर्स एच डैश क्या है, जी का सबसेट है। ऑब्वियसली जी का सबसेट, इसका मतलब नॉन एम्प्टी, इसका मतलब कम से कम एक आइडेंटिटी एलिमेंट तो इसके अंदर होगा ही होगा, है ना। अब हम क्या करते हैं, दो एलिमेंट लेते हैं, यहाँ पे क्या लेते हैं, दो एलिमेंट लेते हैं इस एफ इनवर्स एच डैश के अंदर, यहाँ पे दो एलिमेंट लेते हैं, चूंकि ए और बी टाइप के एलिमेंट होंगे, है ना। तो स्टूडेंट हम जानते हैं अगर इसमें दो एलिमेंट लिए, इसका मतलब क्या होगा, एफ ए, अगर हमने A comma B belongs to F inverse H लिया तो इसका मतलब क्या होगा, एफ ए एच डैश और एफ बी क्या होगा, एक्चुअली बिलोंग, है ना। तो एफ ए जो होगा वो एच डैश में होगा और एफ बी भी क्या होगा, एच डैश में होगा। स्टूडेंट अगर ये दोनों एच डैश में, और चूंकि एच डैश हमारे पास जी डैश का क्या दे रखा है, सब ग्रुप दे रखा है, इसका सब ग्रुप इसका मतलब क्या होता है, F A into F B inverse. Student हमारे पास क्या होगा, इसका और इसका इनवर्स क्या होगा, एच डैश में होगा, क्योंकि एच डैश क्या है, सब ग्रुप, सब ग्रुप की डेफिनेशन है ना, कि अगर दो एलिमेंट हमारे पास इसमें है तो इन दोनों, इसका और इसका इनवर्स, है ना, ये इंटू इसका इनवर्स, याद है ना, ए बी इनवर्स किस में आना चाहिए, एच में आना चाहिए, राइट। तो चूंकि हम एच डैश को प्रूव कर दिया, एच डैश में आना चाहिए, और ये हमारा एफ ए ये और ये एफ बी इनवर्स, है ना, एफ बी इनवर्स, राइट। अब हम क्या करेंगे, हम जानते हैं कि ये अभी मैंने थ्योरम ली थी कि ये इनवर्स कहाँ चला जाएगा, अंदर में चला जाएगा, इसको उल्टा homomorphism लगा दिया, F A into F B inverse. तो चूंकि हम जानते हैं ये इसके बराबर होगा तो इसको हम इसके बराबर लिख सकते हैं। इसका मतलब ये किस तरह आएगा, एच डैश में जाएगा, है ना, F A B inverse belongs to H dash, और ये homomorphism से ऐसा लिख सकते हैं। स्टूडेंट इसका मतलब क्या होगा, ये हमारे पास कहाँ जाएगा, एफ इनवर्स एच डैश में जाएगा। इसका मतलब अगर A comma B belongs to F inverse H dash है तो ए बी इनवर्स किस में जाएगा, एफ इनवर्स एच डैश में जाएगा। इसका मतलब एफ इनवर्स एच डैश क्या होगा, जी का सब ग्रुप होगा। और यही हमें यहाँ पे क्या करना था, प्रूव करना था। इसके स्टूडेंट कोरोलरी भी होती है, if F is homomorphism from a group G to G dash then F G is a sub group of G dash, है ना। This can be easily proved by H is equal to G. Student यहाँ पे एच को हम जी लेके इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मुझे लगता है कि आपको homomorphism का कंसेप्ट समझ में आया होगा, और आगे मैं आपके सामने लेके आने वाला हूँ कि जो आइसोमॉर्फिज्म है और कुछ उस पर बेस्ड जो फंडामेंटल थ्योरम्स है वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। सो मुझे लगता है स्टूडेंट आपको इस टाइप का कंसेप्ट समझ में आ रहा होगा, और अगर आपको आ रहा है समझ में तो आप कमेंट करके ज़रूर बताते रहिए। और यहाँ पे मेरे जो वीडियोस है वो आप देख सकते हैं स्टूडेंट। मैंने group theory और यहाँ पे मेरे बीएससी और IIT JAM पे काफ़ी अच्छे लेक्चर्स है जो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और स्टूडेंट ये जो है मेरा नया चैनल है जहाँ पर मैंने कंटेंट अभी अपलोड करना स्टार्ट किया है, और स्टूडेंट ये मेरा जो है पुराना चैनल है, आप दोनों जाके यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो student thank you so much और बने रहिए मेरे साथ, बहुत ही अच्छा कंटेंट मैं अपलोड कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। धन्यवाद, बाय बाय।